हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें study I Q I S Hindi.
नमस्कार, quick news प्रोग्राम में आपका स्वागत है। मैं वीरत दुबे। शिकार की अधिकता के कारण गैंडों के सींग छोटे हो रहे हैं। आइए जानते हैं इस विषय के बारे में। British Ecological Society द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार शिकार की अधिकता के प्रभाव के कारण गैंडों के सींग समय के साथ छोटे हो गए हैं। वैज्ञानिकों ने गैंडों के सींग की लंबाई और मानवीय दृष्टिकोण में बदलाव का आकलन करने के लिए पाँच शताब्दी से अधिक पुरानी कलाकृति और तस्वीरों का विश्लेषण किया है। इसमें वैज्ञानिकों को गैंडों की प्रजातियों में समय के साथ सींग की लंबाई में गिरावट के सबूत मिले हैं। दरअसल गैंडों का लंबे समय से उनके सींग के लिए शिकार किया जाता रहा है, जिसका प्रयोग बड़ी मात्रा में मेडिसिन व कॉस्मेटिक क्षेत्र में किया जाता है। राइनो की पाँच जीवित प्रजातियों को अभी भी शिकार से अत्यधिक खतरा है तथा उनका निवास स्थान घटता जा रहा है। अध्ययन में पाया गया है कि गंभीर रूप से संकटग्रस्त सुमात्रन राइनो में सींग की लंबाई में गिरावट की दर सबसे अधिक थी, जबकि अफ्रीका के सफेद गैंडे में सबसे कम थी। अगर गैंडों यानी राइनो की बात करें तो दुनिया भर में गैंडों की पाँच प्रजातियां पाई जाती हैं। सुमात्रन गैंडा, जावा गैंडा, काला गैंडा, एक सींग वाला गैंडा और सफेद गैंडा। एशिया में गैंडों की तीन प्रजातियां पाई जाती हैं, एक सींग वाला गैंडा, जावा गैंडा और सुमात्रन गैंडा, जबकि दो प्रजातियां अफ्रीका में पाई जाती हैं, काला गैंडा और सफेद गैंडा। भारत में केवल एक सींग वाले गैंडे ही पाए जाते हैं। एक सींग वाला गैंडा भारतीय गैंडा राइनो की सभी प्रजातियों में सबसे बड़ा है। भारत में एक सींग वाले गैंडे मुख्य रूप से असम, पश्चिम बंगाल और उत्तर प्रदेश में पाए जाते हैं। सर्वाधिक एक सींग वाले गैंडे असम के काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान में पाए जाते हैं। इसके अलावा ये इंडो नेपाल तराई क्षेत्र में भी पाए जाते हैं।